Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम Facebook pixel का सेटअप कर सकते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर यूजिंग जीटीएम। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं हम लोग, और यहाँ पर जो हम सेटअप करेंगे वो बेसिकली हम लोग टेम्पलेट्स को यूज करेंगे। गाइस अभी आपको पता चल जाएगा कि मैं टेम्पलेट्स की जो बात कर रहा हूँ यहाँ पर वो किस रिस्पेक्ट में कर रहा हूँ। सो गाइस सबसे पहले हमें यहाँ पर Facebook pixel को निकालना है, राइट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे सामने ये Facebook pixel एक नया Facebook pixel है, तो मुझे इसे सेटअप करना है। तो मैं यहाँ पर आ जाऊंगा सीधे कंटिन्यू सेटअप पिक्सल के ऊपर, और यहाँ पर गाइस हम लोग क्या करने वाले हैं, manually add pixel code to website, ठीक है। इंस्टॉल कोड मैनुअली हम लोग कर देंगे, और यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये आपका कोड है, ठीक है। तो मैं इस पिक्सल कोड को क्या करता हूँ गाइस, एक बार के लिए मैं इस स्पेसिफिक पिक्सल कोड को यहाँ पर नोटपैड में अलग से निकाल के रख लेता हूँ, ताकि मुझे यहाँ पर पता चल सके कि इस पिक्सल कोड में कौन-कौन सी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो इनिशिएट के बाद आपको यहाँ पर दिख रहा है ये बेसिकली हमारी पिक्सल आईडी होती है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो अब गाइस हमें क्या करना है, इस पिक्सल कोड को हमें अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाना है यूजिंग जीटीएम। चलिए शुरू करते हैं हम लोग, और हमारी जो बेसिक प्रोसेस है वही रहेगी जो अभी तक हम लोग करते आ रहे हैं। तो सिंपली हमें जाना है टैग्स के ऊपर गाइस, और टैग्स के ऊपर जाने के बाद हमें क्या करना है, हमें न्यू टैग करना है, और यहाँ पर हम लोग बेसिकली Facebook का जो बेस पिक्सल है उसको हम इंस्टॉल कर रहे हैं। सबसे पहले हमें बेस पिक्सल इंस्टॉल करना पड़ता है और उसके बाद हमें इवेंट पिक्सल्स लगाने पड़ते हैं। जिस टाइप से हमें अलग-अलग इवेंट्स ट्रैक करने होते हैं उसके हिसाब से हम डिसाइड करते हैं कौन सा जो इवेंट का पिक्सल है वो हमें किस स्पेसिफिक पेज पे या किस स्पेसिफिक कंडीशन पे हमें फायर कराना है, राइट। यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं और मैं इसको लिख देता हूँ Facebook बेस पिक्सल, राइट, और इसे हमें ऑल पेजेस के ऊपर फायर करना है, तो वो भी मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर जब हम टैग कॉन्फ़िगरेशन में जा रहे हैं तो मैं यहाँ पर सर्च करूंगा राइट Facebook, बट आप क्या देखोगे यहाँ पर आपको Facebook नहीं दिख रहा है, ठीक है। यानी कि जो Google Tag Manager है उसकी प्री मेड टेम्पलेट्स के अंदर जो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट हमें इतनी सारी टेम्पलेट्स दिखाई दे रही हैं, इसमें कहीं भी हमें Facebook pixel नहीं दिख रहा है। तो अब Facebook pixel को हमारी वेबसाइट के ऊपर लगाने के दो तरीके हैं थ्रू जीटीएम। पहला तरीका यह है कि मैं यहाँ कस्टम एचटीएमएल में चला जाऊं और कस्टम एचटीएमएल में मैं यहाँ पर जो मैंने कॉपी किया हुआ है इसको पूरा मैं कॉपी करके यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूं, ठीक है। ये जो हमारा custom HTML tag type है इसमें मैं पेस्ट कर दूं और इसको मैं फायर करा दूं फिर ऑल पेजेस के ऊपर। एक तो ये तरीका, इससे हमारा जो Facebook बेस पिक्सल है वो हमारी वेबसाइट के साथ इंटीग्रेट हो जाएगा। बट गाइस हमें क्या करना है, मैं आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में ये बताने वाला हूं कि किस तरीके से हम लोग टेम्पलेट के थ्रू कर सकते हैं। तो जैसे हम लोगों ने देखा कि जो आ, हमारी प्री मेड टेम्पलेट्स हैं Google Tag Manager के अंदर वो तो हमें दिख नहीं रही है यहाँ पर। तो मैं गाइस क्या करता हूँ, Facebook pixel, यहाँ मैं बेस पिक्सल वापस एक बार मैं लिख देता हूँ, वापस हम लोग टैग कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करेंगे। अब गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो discover more tag types in the community template gallery. तो एक टाइप की कम्युनिटी की टेम्पलेट्स की गैलरी है ये।
यहाँ से हम Facebook की टेम्पलेट्स जो है उसको इंपोर्ट कर सकते हैं और फिर उस Facebook टेम्पलेट के थ्रू हम जो Facebook बेस्ड पिक्सल है वो अपनी वेबसाइट के ऊपर लगा सकते हैं। तो दो तरीके हमारे जीटीएम के थ्रू लगाने के, ठीक है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो हमें यहाँ पर बड़ी सारी टेम्पलेट्स अलग-अलग थर्ड पार्टी टूल्स की हमें दिख रही है वो हमें यहाँ पर Facebook की ऑप्शंस नहीं दे रहे हैं, ठीक है। अगर आप हॉटजार का टूल यूज़ करते हैं तो ट्रैकिंग कोड यहाँ पर जो है उसकी भी टेम्पलेट है। तो बाकी सारी चीज़ों की टेम्पलेट्स आप देख रहे हैं, बहुत सारे टूल्स हैं उनकी टेम्पलेट्स है, कोरा हम लोगों ने लगाया उसकी भी टेम्पलेट के थ्रू हम लोगों ने लगाया, बट यहाँ पर Facebook का हमें ऑप्शन नहीं मिल रहा है। सो गाइज हम लोग क्या करना है, यहाँ पर देख रहे हो Facebook पे पिक्सल, तो मैं यहाँ से टैग कॉन्फ़िगरेशन में डिस्कवर मोर टैग टाइप्स के ऊपर जाऊंगा और यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लूंगा Facebook को, ठीक है। तो मैं यहाँ से Facebook सेलेक्ट करूंगा। जैसे ही Facebook हम लोग सेलेक्ट करेंगे आप देखोगे कम्युनिटी टेम्पलेट गैलरी से हमें यहाँ पर एक Facebook pixel की टेम्पलेट दिख रही है। मैं इसको सेलेक्ट कर लूंगा और इसको मैं ऐड टू वर्क स्पेस कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग कर देंगे इसको ऐड, राइट। तो ये एक जीटीएम टेम्पलेट है सीमो आवाह के थ्रू, तो इसको हम लोगों ने ऐड कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो अब हमारा टैग टाइप में जो हमारी Facebook की पिक्सल की टेम्पलेट है वो यहाँ पर आ गई और ये बता रहा है गैलरी से हम लोगों ने करी हुई है, ठीक है। और यहाँ पर अब हमें Facebook pixel आईडी जो है वो एंटर करनी पड़ेगी। सो गाइस मैंने यहाँ पर कॉपी करके रखा हुआ था ना, इसीलिए करके रखा हुआ था कि अब हम लोग यहाँ से Facebook की जो हमारी आईडी है उसको हम लोग सिंपली यहाँ पर कॉपी कर लेंगे। ओके, कॉपी करने के बाद इसको पेज व्यू हम लोगों को रखना है और यहाँ पर ट्रिगर में हम लोग इसको ऑल पेजेस कर देंगे। फाइन, ट्रिगर हम लोग इसको ऑल पेजेस कर देंगे और हम लोग इसको सेव कर देंगे। बस आपको ये बताना इंपॉर्टेंट था कि गाइस हमारे पास टेम्पलेट्स के भी ऑप्शंस होते हैं, तो अगर आपको लगता है कि आपको आपकी टेम्पलेट नहीं दिख रही है तो आप एक बार जाकर गैलरी में भी सर्च कर सकते हैं कि वहां पर कस्टम मेड टेम्पलेट्स अवेलेबल हैं या नहीं है। बड़े सारे जो अलग-अलग डेवलपर्स हैं उन्होंने बना के रखा हुआ है, बड़ी सारी कंपनीज हैं उन्होंने बना के रखा हुआ है, तो आपको वहां पर टेम्पलेट्स मिल जाती हैं। टेम्पलेट्स का जो सेपरेट सेक्शन है वो यहाँ पर भी आपको दिया हुआ है, ठीक है। एक बार के लिए तो हमने अपना Facebook pixel जो है वो सारे ही पेजेस के ऊपर अभी लगा दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो टैग की हमारे पास टेम्पलेट्स हैं, तो हम जब सर्च गैलरी के ऊपर यहाँ से भी हम कर सकते थे इंपोर्ट, बट मैं टैग के पास जाकर जब टैग इंस्टॉल कर रहे थे वहां से भी हम लोग कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो बड़ी सारी जो हमारे पास टेम्पलेट्स हैं वो यहाँ पर हमें दिख रही हैं, ठीक है। तो ऑलमोस्ट बहुत सारी टेम्पलेट्स हैं आपके पास, इतना आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, मतलब इतने सारे टूल्स और इतने सारे प्लेटफॉर्म्स आप नहीं यूज़ करते हो कि आपको सभी जो है टेम्पलेट्स की ज़रूरत हो। जैसे रेडिट है तो आप देख सकते हैं रेडिट के भी पिक्सल आपको यहाँ पर दिख रहा है, फाइन। तो मैंने यहाँ टेम्पलेट यूज़ कर दी है। अब टेम्पलेट यूज़ करने के बाद मैं एक बार फिर से इसको प्रीव्यू कर देता हूँ गाइस। अभी मैं सबमिट नहीं कर रहा हूँ, मैंने पिछली बार भी आपको बताया था कि पहले गाइस हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर प्रीव्यू कर लेते हैं एक बार, ताकि हमारी टेस्टिंग हो जाएगी और उसके बाद गाइस मैं इसको सबमिट कर दूंगा, ठीक है। तो Facebook pixel मैंने यहाँ पर लगा तो दिया है, ठीक है। अब हम लोगों को गाइस क्या करना है, इसको कंटिन्यू कर देना है। अभी इवेंट कोड के लिए बोलेगा, बट इवेंट कोड अभी मुझे नहीं लगाना है, ठीक है। अगर मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँ तो देखो ऐड इवेंट कोड की बात कर रहा है, तो इवेंट कोड तो मुझे अभी नहीं यूज़ करना है, ठीक है। मेरा मुझे नॉर्मली ये बेस पिक्सल ही लगाना था, ठीक है, क्योंकि हम लोग अभी जी देख रहे हैं। जब हम लोग ट्रैकिंग की बात करेंगे थोड़ा सा और अभी जीटीएम में आगे बढ़ेंगे, ट्रैकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे। अभी तो हम लोग बेसिक सेटअप देख रहे हैं किस तरीके से अलग-अलग जो हमारे पास कोड्स हैं, जावा स्क्रिप्ट के कोड्स हैं, उनको हम अपनी वेबसाइट के ऊपर फायर करा सकते हैं या वेबसाइट के ऊपर डिप्लॉय करा सकते हैं। तो ये हम प्रीव्यू एंड डिबग मोड में आ चुके हैं गाइज। अब हमें इसको रिफ्रेश करना है वापस, ठीक है। तो वापस रिफ्रेश करके हम प्रीव्यू एंड डिबग मोड में जाकर एक बार चेक कर लेंगे कि हमारी वेबसाइट के ऊपर Facebook pixel यहाँ पर अब दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। So let's see over here, ठीक है। एक बार मैं वापस इसको दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर आप देख सकते हो Facebook pixel हमारा फायर हो रहा है, फाइन। और यहाँ पर हमारे पास ये ऑप्शन भी है, आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास ये ऑप्शन भी है, न्यू पिक्सल मैंने नाम रखा था, इसको अभी आप इग्नोर करो, ये ऑलरेडी एक बना हुआ पिक्सल पहले से है यहाँ पर, तो इसको हम लोग इग्नोर करते हैं। बट यहाँ पर आप देखो ये जो 1805 वाला हमारा पिक्सल था जो हम लोगों ने यहाँ पर लगाया हुआ है, ठीक है, इस टैग टेम्पलेट में, ये हमारी Facebook की टैग टेम्पलेट है, राइट। तो इसमें हमने इसी स्पेसिफिक आईडी को यूज़ किया हुआ है, उससे आप क्रॉस चेक कर सकते हैं, मैच कर सकते हैं कि वही वाला आपका पिक्सल है कि नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसलिए मैच कर रहा हूँ क्योंकि दो पिक्सल्स आप देख रहे हो ऑलरेडी, यहाँ पर दो पिक्सल्स आपको दिख रहे हैं, इसलिए मैं आपको मैच करा के दे रहा हूँ। सो गाइज मैं टैग्स पे आता हूँ ताकि मैं आपको दिखा सकूँ, ठीक है, कि सेम ही जो है हमारी पिक्सल आईडी है। तो जब मैं टैग्स के ऊपर आऊँगा तो आप देख लो यहाँ पर 1805, ठीक है, और यहाँ पर भी अगर आप देखोगे, ठीक है, तो ये 1805 ही होगा, ठीक है। ये वाला यहाँ पर देखो न्यू पिक्सल है 1805 और वेबसाइट पे भी हम लोग देख रहे हैं तो 1805 ही है। तो गाइस ये बहुत समझना आपके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर जो हमें टेम्पलेट्स दिख रही हैं, ठीक है, वही टेम्पलेट्स नहीं होती, हमारे पास और भी ज़्यादा टेम्पलेट्स हैं जो हम बेसिकली गैलरी से इंपोर्ट कर सकते हैं, या अगर कोई हमें नहीं दिख रही है टेम्पलेट, गैलरी में भी हमें नहीं दिखी, ठीक है, उसके बाद हमें यहाँ पर भी नहीं दिखी जो हमारी बाय डिफॉल्ट टेम्पलेट्स होती है, सिंपल आपके पास कस्टम एचटीएमएल का भी ऑप्शन है और कस्टम एचटीएमएल में भी जाके आप पेस्ट कर सकते हैं। तो सेम कोड ये जो था, अगर मैं ये पूरा का पूरा कोड कस्टम एचटीएमएल में जाके भी पेस्ट करता तब भी वो इसी तरीके से काम करता, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। सो गाइस हम लोगों ने बड़े सारे जो हमारे पिक्सल्स होते हैं, कोड्स होते हैं और, और जो ये ट्रैकिंग के कोड्स हैं, इनको अलग-अलग प्लेटफॉर्म से, अलग-अलग एड अकाउंट से हम लोगों ने लगा के देख लिया, बड़ी सारी चीज़ों को हम लोगों ने सीखा। तो जो हमारे बेसिक्स थे वो हमारे ऑलमोस्ट अभी कवर हो चुके हैं कि हम लोग किस तरीके से जो मेजर टैग्स हैं उनको हम लगाते हैं, वो टैग्स कहाँ पर दिखते हैं, वो जो आईडी होती है उसका क्या मतलब होता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हमारे कवर हो चुके हैं दोस्तों। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.